दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है विनंदर है आपके अपने यूटूब चैनल आरेन इस्टूट लहाबाद में दोस्तों जैसा कि बोर्ड पर आप देख पा रहे हैं आज एक बार फिर आपके बीच में सफल बेच के अगली सरिंखला उपस्तित हैं जैसा कि आप सभ अडियों में हम चैप्टर नंबर 9 के उस छोटे हुए भाग को कबर करने का प्रयास कर रहे हैं दखिए मेरा एक परम उद्देश से है कि आपका कोई चीज छोटे ना मुझे बैट फिर से आना पड़े वो चीज मुझे मंजूर है और सेम प्रक्रिया आज यहां आप देख भी पा रहे हैं कि मुझे फिर से चैप्टर नंबर 9 पराना पड़ा पीछे मैं जो चीज आपको पढ़ा के खत्म करता हूँ मैं उसे रिवाइज जरूर करता रहता हूँ मुझे क्या चीज छोटी होई है कहां मैंने क्या गलतिया किया है हर चीज को मैं देखने का प्रयास क आपका दूसरा भाग है सहयक सामागरी चैप्टर का नाम है और यहां आप देख पा रहे हैं अपनी बहतरीन सफलता के लिए सफल बैज को जोईन करें जिसके कीमत मात्र 220 रुपे है अगर आपको सफल बैज जोईन करना है तो बिलकुल आप सफल बैज को जरूर जोईन करे मैंने आप से कहा है कि अगर आप सफल बैज को जोईन करते हैं आप एक बहतरीन जगहों पर जरूर पहुचेंगे क्यों क्योंकि इस 220 रुपे में मैंने आपके लिए प्रथम सारे मॉडल पेपर हम आप सारे सब्जेक्ट के दे रहे हैं मॉडल पेपर के साथ साथ हम आपके अब के लिए प्रिवियस येर पेपर के साथ आपके लिए लाइप प्लस रिकॉर्डर क्लासे हैं ज्यादा तर रिकॉर्डर क्लासे ही जा रही हैं ठेक है और हर एक सब्जेक्ट के नोट्स हम आपको दे रहे हैं ठेक है तो हलाकि ये चीज़ें आप समझ पा रहे हैं Chapter में जो छोटा हुआ था चैप्टर नमबर 9 में Operation Blackboard यानि अगर इसे हम Sard form में कहें तो इसे हम OBB भी कह सकते हैं कभी कभी डायरेक्टली यही आप से पूछ लिया जाता है कि OBB का पूरा full form क्या होगा तो आप लिख सकते हैं कि OBB का पूरा नाम होगा जो है Operation Blackboard होगा एक नमबर में डायरेक्टली यही पूछ लेता है ठीक है तो फाइनली चलिए हम आपको लेके चलते हैं Mobile के स्क्रेन पर लेकिन उससे पहले मैं एक निवेदन करूँगा कि चैनल पर पहली वार विजिट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लोड करिएगा चलिए हम आपको लेके चलते हैं Mobile के स्क्रेन पर तो दोस्तों फाइनली हम आ चुके हैं अपने Mobile के स्क्रेन पर जहां से देख पा रहे हैं Chapter No.9 के दूसरी वाले portion पर हम उपस्तित हैं Operation Blackboard यानि Chapter No.9 के तहद ये Topic मैंने छोड़ रखा था क्योंकि आपके लिए ये Topic अत्यानत महतुपोड है अकसर Operation Blackboard आपकी परिच्छा में पूछा जाता है मैंने सुचा कि आपको अलग से इस पर लेक्षर दिया जाए ताकि विश्तरत रूप से कहीं कोई चीज आपका छोटे नहीं ठेक है ध्यान दीजिएगा Operation Blackboard को हम इंग्लिस में अगर साड फॉर्म में कहें तो O, B, B हम कह सकते हैं ठेक है यानि Operation Blackboard कहा जा सकता है कि What is Operation Blackboard अब यहां से आप समझने का प्रयास करेंगे चैप्टर छोटा है चैप्टर का मतलब यह सेकंड पार्ट है सेकंड पार्ट बिल्कुल छोटा है लेकिन आपके लिए वेरी वेरी महतवपूर्ड चैप्टर है ठेक है यहां कहा जा रहा है कि 1986 में नवीन सिक्षानेती लागो की गई जिसमें 14 वर्स तक के बच्चों को सारवजनिक रूप से सिक्षा प्रदान करने के लिए लागो की गई यानि जो आपके Operation Blackboard के तहत अगर कहें तो यह नेती जो है 1986 में लागो की गई जिसमें यानि यह कौन से नित Operation Blackboard और इस Operation Blackboard में यह कहा गया कि 14 वर्स तक के बच्चों के लिए सारवजनिक रूप से सिक्षा प्रदान की जाए किसमें कहा गया यह Operation Blackboard में कहा गया पूछा जा सकता है कि Operation Blackboard यह सिक्षा नेती कब लागो की गई तो आप कहेंगे 1986 में लागो की गई और पूछा जा सकता है कि Operation Blackboard के तहट कितने वर्स तक की सिक्षा यानि कितने वर्स तक की सिक्षा जो है या कितने वर्स तक की बच्चों के सिक्षा सारवजनिक की गई तो आप कहेंगे 14 वर्स तक के ठेक है यहाँ पर दो कुश्चन आपके बनते हैं अब यहाँ आगे कहा जा रहा है आप समझने का प्रयास करेंगे देखे इसमें कहा जा रहा है इस नेति में यह निश्चित किया गया है कि बढ़ती समस्या जनसंख्या की दबाव को देखकर सुविधाओं के आभाव में सिक्षण करपाना संभव नहीं है क्योंकि सिक्षण है तो सिक्षण प्रयावरण विद्याले तथा अन्य सहयक सामागरी का होना परमावश्चेक है ऐसी इस्तिती में एक नेति का विकास हुआ जिसे हम आपरिसन ब्लेक बोर्ड के नाम से जाना जाता है यानि यहाँ आप इसी समझने का प्रयास करेंगे मुश्किल सी यह चैप्टर फिनिस करने में पांच से साथ मिनट लगेंगे ठीक है लेकिन इस चैप्टर में आपके लिए अतिन्त महत्वड़ चीज़ीं रखे गई हैं फिर सिखा गया है इस नीत में यह निश्चित किया गया है कि बढ़ती समस्या जनसंख्या की दबाव को देखकर सुविधाओं के आभाव में सिक्षण कर पाना संभव नहीं है क्योंकि सिक्षण है तो जो है सिक्षण प्रयावरण आगे कहा जा रहा है आलगे पहले ही मैं बता चुका हूँ बिना सहाइक सामाग्री के सिक्षा प्राप्त करना ये थोड़ा सा मुस्किल होता है कहा जारह ऐसी स्तिति में एक नेती का विकास हुआ जिसे हम Operation Blackboard के नाम से जाना जाता है या जिसे हम OBB या Operation Blackwood कह सकते हैं ठेक है चले आगे हाँ नोट करके मैंने लिख रखा है कहा जा रहा है OBB के तहत यह निस्चित किया गया है कि सिक्षण सुविधा के आभाओं में अन्य प्राप्त सामागरी के माध्यम से छात्रों को सिक्षित किया जाए यहाँ OBB के माध्यम से कहा जा रहा है यह निस्चित किया गया है कि सिक्षण सुविधा के आभाओं में अन्य प्राप्त सामागरी के माध्यम से ही छात्रों को सिक्षित किया जाए ठेक है अब यहाँ एक महतुपूर फैक्ट आ रहा है कहा जाए कथन भी कह सकते हैं ठेक है कहा जा रहा है पूर थोड़ा सा थंड़क पढ़ने लगती हैं जब थोड़ा सा थंड़क पढ़ने लगती है तो टीचर क्या करते हैं बच्चों को बाहर निकालकर धूप में बैठा कर सिक्षित किया जाए जिससे सिक्षा में गुडात्मक सुधार हो सके हना आपने देखा हो का आज भी ये प्रक्रिया हम लोगों की बीच में अपनाई जा रही तमाम सिक्षक हैं और तमाम विद्याले हैं हाला कि इन्होंने विद्याले के आभाव की बात की हैं पर इस समय तो विद्याले का आभाव है नहीं विद्याले तो प्रयाप्त हैं लेकि पर भी हम थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे कहा जा रहा है OBB के तहट सामागरी अब यहाँ OBB के तहट कौन-कौन सी सामागरियां आती हैं जैसे Operation Blackboard की हम बात करें इसके तहट देखे छोटी आरी होगे आती तो बहुत सारी है ऐसा नहीं कि सिर्फ यह मैंने बिल्कुल Short Form में रखा है कि आती बहुत सारी सामागरियां लेकिन फिर भी आप समझने का प्रयास करेंगे यह चोटी आरी है साइकल विंच है सेंटर पंच है आगे इस्टील पैमाना पेचकस तार होल्डर चिम्टी छड़ आकृतियां आदी चीजें Operation Blackboard की तहट आती है ठीक है अब यहाँ आपके बीश में हमने कुछ किट के बारे में चर्चा किया है जैसे विज्ञान किट क्या होता है गडित किट क्या होता है और मिनी टूल किट क्या होता है अब यहाँ ध्यान देजेगा यह आपके लिए महतुपूर तो नहीं है लेकिन अगर आपके चैप्टर में रखा है तो थोड़ा सा हम फोकस जरूर करेंगे, इसमें कहा जा सकता है कि छात्रों को भोतिक तथा परियावरण का ज्यान देने के लिए यह आवस्यक है कि पार्थ में विज्ञान भी से को सम्मिलित किया जाएं, जिससे छात्रों में वस्तु तथा परियावरणी तथियों का ज्या आपको पता है छात्र अपने आस पास पाई जाने वाले वस्तूओं की जानकारी करता है और उसे ब्योहार में प्रयोग करने का प्रयास करता है। यहां से आप थोड़ा सा देखने का प्रयास करेंगे गनित कित के तहत हम बात करें आप ने देखा होगा आगर आप घरों से बाहर निकलते हैं तो गणित की आवज सकता मुझे पढ़ने लगती है जिसे आप बाजार चले गए वहाँ पर भी गणित की आवज सकता है कहीं भी जा रहे हैं रास्ते चल रहे हैं तब भी आपको गणित का ग्यान होना परमाउस्यक है तो इसमें कहा जा सकता है कि सामानी रूप से हमाना गया है कि गणित का गणित ब्यवहारिक विसे हैं इसका प्रयोग दिन प्रदिन किया जाता है प्रतेक शेत्र में गणित की ब्यवहारिक ग्यान की परमाउस्यक है इसके लिए छात्र जो है इसका ग्यान होना परमावस्यक है साथ साथ यह भी माना जाता है कि जो गणित विसे बहुत कठिन है जिससे स्वेंग छात्र को गणित जो है सिक्छर से बचना चाहते है मैंने अमें लगता है कि हम कल सुबह से जो मेड़ कि कल सुबह से गणित का प्रारंभ новых होगा फिर भी मैं ये जरूर आप से कहूँगा कि अगर आपको गणित कठिन लगता होगा तो मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं कि गणित आपको कठिन नहीं लगेगा गणित अगर आपने कभी नहीं पढ़ा होगा तो फिर भी मैं आपको बता दूँगा आप समझ जाएंगे इसलिए आप वीडियो के लाज तक गणित जरूर देखिएगा अब गणित विसे में कठिन होने की क्या कारण है कहा जा सकता है कि अध्यापक द्वारा उच्छे सिक्षण प्रडाली का परियोग ना करना जैसे गणित आपको पढ़ाया जा रहा है अगर मैंने कहां आप से जैसे कोई सिक्षण गणित अगर पढ़ा रहे हैं तो जहिर सी बात है नियम कानून कठिन होगे जाएंगे अभिभावकों का लापरवा होना एक चोटी से बच्चे का है आप बच्चों को कभी सिख्चा नहीं देंगे तो जहिर सी बात है बच्चे नहीं सीख पाएंगे नेरुटसाहित का मतलब है गणित की प्रती वो बिल्कुल लापरवा होते हैं चुकि गणित जब आता नहीं तो पढ़ने का मनवे नहीं करता ये मुझे पता है फिर भी मैंने कहा है आप से कि आप ज़्यादा ज़्यादा गणित को ध्यान देजिए आप ज़्यादा ज़्यादा कोस्षण को सॉल्व करेंują अगर कोस्षण को सॉल्व करते हैं तो मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कि आपकु सब कुछ समझ में आएगा लेकिन अगर आप थोड़ी सी लापर वही बढ़तेंगे तो भीया सब कुछ मामला वहीं गड़बड हो जाता है ठीक है तो फिलाल के लिए मेने टूल किट पर हम चलते हैं ये क्या है गड़ित का उपकरण बहुत सारी चीज़ें होती है गड़ित की उपकरणों की प्रकार भ प्रियोक से प्राप्त होने वाले ग्यान को सहज रूप से प्राप्त कर लें इसलिए प्रैमरी विद्ध्यालियों को ऑपरेशन ब्लैकबोर्ड के अंतरगत मेने टूल किट या लगूप करण परदान की गई है ठीक है ये मेने टूल किट है अलाकि ये महतपूर नहीं ये इस वीडियो में आपके लिए ऑपरेशन ब्लैकबोर्ड ये जितने लेक्षर में ने आपको बताए हैं ऑपरेशन ब्लैकबोर्ड पर ये 10 मिनुट का वीडियो है आपके लिए बहुत महतवपूर है इसलिए आप अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे ठीक है तो इस धन्यवान